ये बड़ी और रहम जानकारी उन्नाव से है जहां लखनाओं और आगरा एक सा हुआ है ये बड़ी और रहम जानकारी वही हाथसे में 18 यात्रियों की मौके पर ही मौत हो गई है बता दे कि 30 लोग घायल हुए है और जिन्हें अस्पताल में अब तर भरती कराया गया बड़ी और रहम जानकारी बता है वही टैंकर और डबल डेकर बस में आपस में भिडनतों हो गई और इस हाथसे में 18 यात्रियों की ही मौके पर मौत हो गई है वहीं 30 लोग भायल हो गए तिकराया गया है वहीं बड़ी और आहन जानकारी हम उन्नाव से आपको बता रहे हुँ हाथसे के बाद बसके टुकड़े-टुकड़े हो गया। एहम जानकारी उलनाव से है जहां एक्सपेस्ट वे पर एक बड़ा हादसा हो गया है तेंकर और डबल टेकर बस में आपस में भिणिनत हो गई और तीज घायल हो गया है और इसमें 18 यात्रियों की मौके पर ही मौत हो गई है बड़ी और एहम जानकारी हम आपको बता रहे हैं वहीं हादसे के बाद बस के टुकड़े टुकड़े हो गए और मौके पर अब DM और SP पहुँच गए हैं और उन्होंने इस हादसे के बारे में जानकारी भी जुटाई है वहीं बात करें यहादसे के तो यहादसे के बांगर मौको पोतवाली के पास हुआ है ये बड़ी और रहम जानकारी वहीं लखनव और आगरा एक्स्वेप एक्स्प्रेस्वेप परिया आज बड़ा हाथसा हुआ है ये उन्नाव से बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं वहीं टैंकर और डबल डेकर बस में आपस में भिड़नती है और इस हाथसे में अगर बात करें यात्रियों की तो 18 यात्रियों की मौके पर ही यहां मौत हो गई है वहीं इस अड़क हाथसे को लेकर CM योगी ने भी आज संग्यान लिया है और ड़तोकों के परिजनों के प्रती भी CM ने सम्वेद में भी ब्यक्त की है यह बड़ी और एहम जानकारी बता रहे हैं वहीं मौके मंत्री ने घायलों के समूचित उक्चार के भी निर्देश दिये है बड़ी और एहम जानकारी उन्नाव से बता रहे हैं वहीं इस ताड़क हाथसे में CM योगी ने भी संग्यान लिया है बड़ी और रहम जानकारी बता रहे हैं उन नाव से जान टेंकर और डबल डेकर के बीच आपस में भिड़न्थ हो गई और हाथसे में अब 18 यासियों की मौके पर ही मौत हो गई है अब CM योगी ने भी संग्यान लिया है वहीं रतकों के परिजनों के प्रती भी CM ने अब सम्मेद नाव भी व्यक्ति की है और इस हाथसे को लेकर CM ने अफसरों को ततकाल मौके पर पहुँचने के भी निर्देश जारी किये हैं ये बड़ी और रहम जानकारी बता रहे हैं व बड़ा हाथसा हुआ है ये बड़ी और रहम जानकारी हम आपको बता रहे हैं आप TV स्पील पर देख सकते हैं